Lallantop Adda in partnership with Dabur Chyawanprash, Servocon, Dr. Ortho, Tourism Partner Gujarat Tourism, Celebration Partner Morpheus, Dare to Dream.
Doctor ortho, अब दर्द भी घुटने टेकेगा।
पिछले 35 सालों से सर्वकॉन रखे सब कंट्रोल।
हमारे प्रधानमंत्री ने भी ऐसा ही कहा था सर कपड़ों को लेकर एक बार एक रैली में।
पता नहीं क्या कहा मैं मैं वहां पे उसकी भलाई के लिए थोड़ी गया हूँ।
हम्म।
मैं उससे जो बात कर रहा हूँ वो मैं इसलिए थोड़ी कर रहा हूँ कि पृथ्वी की या प्राणियों की कुछ भलाई हो। मैं तो उससे बात ये जताने के लिए कर रहा हूँ कि तुम देखो कितने निकृष्ट अधम नारकीय राक्षस हो, तुम मांस खाते हो और मैं मांस नहीं खाता, मैं तो दूध भी नहीं पीता। कोई भी अच्छा काम अगर आपके अहंकार की भेंट चढ़ गया है तो उससे बुरा काम नहीं होता कोई। वो आगे इसीलिए नहीं बढ़ पा रहा क्योंकि हमारे यहाँ पर ये अभी महत्वपूर्ण बात है, ध्यान से सुनना।
पर्सनल सा ऐसे ही आपको बोलते हुए मन में आ गया, गुस्सा आता है आपको?
हाँ, बहुत ज्यादा आता है, कम होना चाहिए, कम होना चाहिए। और ये तो पूछना भी नहीं चाहिए।
अच्छा, ज्यादा आता है।
जिन लोगों ने थोड़ा बहुत भी वीडियो भी देखे उनको भी पता है कि मुझे गुस्सा आता है।
आप अपना वीडियो देखते हैं पलट के कभी?
एकदम भी नहीं, एकदम भी नहीं।
क्यों?
एक
I am a gay, I'm a lesbian, bisexual, transgender. It's my sexuality and gender identity.
नमस्ते सर, थोड़ी बातचीत करेंगे मैं और आप, थोड़ी फिर सवाल पूछेंगे ऑडियंस से। मेरा और आपका एक छोटा सा इनकाउंटर लल्लनटॉप के न्यूज़ रूम में हो चुका है। आप guest in the news room में आए थे और मैंने आपसे खाने के सिलेक्शन को लेकर सवाल पूछा था, आपको ध्यान होगा। फिर उसकी रील वील कटी और मेरे हिस्से भी बहुत सारे लोगों के, लोगों का प्यार बरसा मेरे ऊपर, और मैं इसलिए फेमस भी हूँ कि मैं प्यार बहुत ज़्यादा बटोर लेता हूँ कई बार। आप किताबें लिख चुके हैं, आप वीगन जिसको करुण शाकाहार कहेंगे हिंदी में, उसके समर्थक भी हैं, उसके उपासक भी हैं, उसके प्रचारक भी हैं, और आप एक आध्यात्मिक गुरु भी हैं। लेकिन हम लोगों ने हिंदुस्तान में ख़ासकर आध्यात्मिक गुरुओं का स्वरूप एक अलग देखा है अपने जीवन में। एक ख़ास तरीके से कपड़ा पहनना, एक ख़ास तरीके का एक अटायर ओढ़ना। हालांकि कई आध्यात्मिक गुरु ऐसा अटायर ओढ़ के भी उसके पीछे क्राइम करते हैं, जैसे एक अभी पैरोल पे छूट के आया है और एक जो अभी जेल में बंद है। लेकिन सर आप फिर हैं इन सब के बीच में, आपकी भंगिमा एकदम दूसरी, कपड़े एकदम विषम किस्म के, सूट बूट, क्रीच पड़ा हुआ कपड़ा, यहाँ वाला रुमाल जो मैंने आज तक कभी लगाया नहीं। बताइए थोड़ा सर अपने बारे में।
मैं, मैं क्या करूँगा किसी के कपड़ों से रिश्ता बना के? हम्म? आप यहाँ अगर मेरे कपड़ों से रिश्ता बनाने आए होते तो यहाँ एक, तो यहाँ एक अलमारी टांग दी जाती, आचार्य प्रशांत उसी का नाम होता। भाई कपड़ा मैं वो पहन लेता हूँ जिसमें, अ, मुझे सुविधा हो आपसे बात करने में। पाँच-पाँच घंटे के सत्र होते हैं महीने में लगभग प्रतिदिन, मुश्किल से तीन चार दिन ऐसे होते हैं जिस दिन तीन चार या पाँच घंटे मैं नहीं बोल रहा हूँ। वहाँ पर मुझे ये नहीं देखना है कि, अ, कौन सा कपड़ा एक यूनिफॉर्म की तरह धारण करा जाए, वहाँ मुझे ये देखना है कि कौन से कपड़े में मुझे सहूलियत हो जाती है। और कुछ हद तक ये भी देखता हूँ, जो ईमानदारी की बात है, कि कौन सा कपड़ा है जिसमें मुझे देख करके आप भाग नहीं जाएंगे, क्योंकि मेरा काम बस अपनी बात बोलना भर नहीं है। बोल तो मैं अपनी बात तब भी सकता हूं अगर ये माइक ऑफ कर दिया जाए। मेरा सरोकार है कि आप तक मेरी बात पहुंचे भी, और आप तक जब बात पहुंचती है तो आप सिर्फ बात नहीं देखते, आप बोलने वाले का व्यक्तित्व भी देखते हैं। हम हैं ऐसे, और जैसे हम हों उसको स्वीकार करके ही तो उससे आगे बढ़ा जा सकता है ना। तो कपड़े वगैरह का इतना क्या करना है। बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि एक यूनिफॉर्म की तरह कुछ हासिल कर लिया जाए, धारण कर लिया जाए और आप बोल रहे हैं उसमें जेल हो जाए, पेरोल हो जाए, वो सब भी चल सकता है। और ये भी हो सकता है कि जैसे आप शर्ट पैंट पहन के बैठते हो वैसे ही मैं भी बैठा हुआ हूँ, और उसके पीछे जो मुझे असली काम करना है वो मैं करता रहूँ। वैसे मुझे और किसी तरह के कपड़ों से कोई परहेज़ नहीं है। मैं कुर्ता पैजामा भी खूब पहन लेता हूँ और टी शर्ट और शॉर्ट में भी उतनी ही सहजता से घूम फिर लेता हूँ, बात भी कर लेता हूँ। लेकिन ये हमारे देश में ना आंतरिक जीवन का, अध्यात्म का एक तरह से दुर्भाग्य या स्थिति है कि हम इंसान को बस उसके कपड़ों से ही पहचान पाते हैं। तो अगर किसी को अपने आप को आध्यात्मिक दर्शाना हो तो उसके लिए मामला बहुत आसान हो जाता है।
हमारे प्रधानमंत्री ने भी ऐसा ही कहा था सर कपड़ों को लेकर एक बार एक रैली में।
पता नहीं क्या कहा मैं, कृष्णों कबीरों से मतलब है, बाकी पता नहीं।
सर आप, अ, IIT, IIM से पढ़ाई करते हैं और एक आध्यात्मिक गुरु के रूप में हैं। एक वो मोमेंट होगा आपकी लाइफ में, पता नहीं होगा कि नहीं होगा, इसको आप बताइएगा, लेकिन वो एक, एक ठीक है, मान लीजिए नहीं होगा मोमेंट कभी, तो ये एक होगा ना कि एक आप IIT किस ख्वाब से गए होंगे, IIM किस ख्वाब से गए होंगे, एक डेयर टू ड्रीम मोमेंट जिसको कहते हैं, ठीक है।
नहीं है।
When did you dare to dream Acharya Prashant?
देखिए, बात बहुत सीधी है।
कोई मैं विशेष नहीं था, सब छोटे बच्चों में, या सब में नहीं होती होगी तो बहुत सारे छोटे बच्चों में दुनिया के प्रति एक करुणा का भाव होता है, वो मुझमें था। वो मैंने कोई हासिल वगैरह नहीं करा, प्रकृति की बात है, जन्मजात है। जानवर को चोट लग रही होती थी, मैं उसमें बिल्कुल बेचैन हो जाता था कि क्या चल रहा है, क्या चल रहा है। एक बार हम कहीं पर ठहरे हुए थे, मैं था, पिताजी अपने किसी ऑफिशियल काम से गए थे, मुझे ले गए थे।
अच्छा, कब की बात है? काफ़ी पुरानी।
ये होगी तीसरी चौथी में रहा होऊंगा मैं।
अच्छा।
तो वो वहाँ पर रात में आ गया, एक बनारस की बात है, तो वो रात में आ गया उस समय, साधारण सा होटल, वो लेकर के कि मैं मसाज करूँगा, और उसको लौटा दिया कि नहीं भाई नहीं चाहिए ये सब। और मैं उसके बाद रोता रहा बहुत देर तक कि ये कैसे हो सकता है। वो लड़का सा था, चौदह अट्ठारह ऐसे कुछ रहा होगा, कि ये कैसे हो सकता है कि कोई रात में आया है ये हाथ में लेकर के कि ये करना है।
हम्म।
तो वो सब था। तो उसके नाते मुझे लगता था कि दुनिया जैसी है हमें इससे बेहतर बनानी है, कोई क्यों किस तकलीफ़ में रहे, और ख़ास तौर पे जो कमज़ोर हो और उसके साथ गलत हो रहा है, अन्याय हो रहा है, कुछ बोल भी नहीं पा रहा है। बड़ी पता नहीं आपने देखी है कि नहीं देखी है, पर आप कहीं कमज़ोर हालत में हो और फिर जब आपके साथ बुरा होता है ना, तो कई बार आप खुल के बोल भी नहीं पाते कि आपके साथ कुछ गलत हो रहा है। तो वो चीज़ मुझे अखरती थी बचपन से, और मैं उसका बिल्कुल क्रेडिट नहीं ले रहा हूँ, मैंने उसमें कुछ हासिल नहीं करा है। वो जन्मजात चीज़ थी और बहुतों में होती है, मैं ख़ास नहीं हूँ उसमें। तो मुझे लगा ज़िंदगी में कुछ बदलाव लाना है, इस नाते मुझे जाना था सिविल सेवा में।
ठीक है।
और जब मैं पढ़ाई कर रहा था, ये अर्ली नाइन्टीज़ की बात है, उन दिनों में आईएएस में सिलेक्शन साठ सत्तर प्रतिशत आईआईटीएंस का होता था। तो दसवीं के बाद, दसवीं में मेरे नंबर अच्छे आ गए थे, और जितने मेरे मैथ साइंस में अच्छे आ गए थे उतने ही हिस्ट्री, ज्योग्राफी और लैंग्वेजेस में भी थे, और बायोलॉजी में भी थे जितने पीसीएम में थे। तो मेरे लिए ज़्यादा आकर्षक ये था कि मैं बायो ले लूँ या हिस्ट्री, ज्योग्राफी या लैंग्वेजेस में पढ़ाई कर लूँ। मैंने पीसीएम सिर्फ इसलिए लिया कि IIT चले जाओगे तो वहाँ से आईएएस बन जाओगे, वरना मुझे इंजीनियरिंग का कोई विशेष शौक नहीं था, या इंजीनियरिंग से मुझे कोई समस्या भी नहीं थी। मैं इंजीनियर होता तो एक अच्छा इंजीनियर होता, लेकिन मैं
किस ब्रांच में थे इंजीनियरिंग की, मतलब ये बता दीजिए, ब्रांच कौन सी थी?
सन पिचानवे से निन्यानवे ब्रांच टेक्सटाइल्स एंड पॉलीमर।
अच्छा।
तो मैं डॉक्टर भी होता तो मैं एक ठीक ठाक अच्छा डॉक्टर हो सकता था, या लैंग्वेज में चला जाता। लेकिन वहाँ मैं सिर्फ इसलिए गया था क्योंकि लगातार कंपटीशन सक्सेस रिव्यू में ही छपता रहता था कि भैया आईएएस में जिनका सिलेक्शन हुआ है वो सब आईआईटीएन है, तो वहाँ सिर्फ इस नाते गया था। तो ये तो हुई IIT की बात। IIM में क्यों गया था? क्योंकि ब्यूरोक्रेसी से मोहभंग होने लग गया था। जो काम मैं जाना करना चाहता था सामाजिक परिवर्तन का, वो काम मुझे दिखने लग गया था कि सरकार में नहीं हो सकता है। कुछ देर मैं एकेडमी में भी चला गया, अपने सीनियर से बात कर ली जो एकेडमी में थे या कि अब कहीं पर कुछ बन करके पोस्टेड थे, समझ में आ गया कि बात यहाँ बनने वाली नहीं है। तो इस नाते में, और उसी साल सौभाग्य से या संयोग से मेरा चयन कैट में भी हो गया था। तो वो मेरे लिए दोनों एक ही साल की बात थी, सन 2021 की। तो इस नाते मैं कॉरपोरेट में चला गया कि जब उधर नहीं हो सकता तो क्या पता इधर होता हो, हालांकि बहुत उम्मीद नहीं थी।
हम्म।
लेकिन मैंने कहा चलो कम से कम दुनिया में जो इतनी बड़ी ताकत है पैसे की, कॉरपोरेशन की, उसको समझें तो कि ये काम कैसे करती है। तो वहाँ जा कर के देखा, लेकिन पीछे पीछे जो बैकग्राउंड म्यूज़िक था वो वही बज रहा था जो छठे मेरे बरस से बज रहा था।
अच्छा।
और फिर वहाँ से निकले, तीन साल साढ़े तीन साल नौकरी करी, कुछ लोन थे एजुकेशन लोन वगैरह, उनको चुकाया। इतनी देर में जो मेरी रिहर्सल थी वो और जान पकड़ती जा रही थी। मैं पार्ट टाइम जा कर के खुद ही कोर्स ड्राफ्ट करके पढ़ाना शुरू कर चुका था कॉलेजेस में। तो तीन साढ़े तीन साल बीतते बीतते फिर मैंने अपनी संस्था की स्थापना कर दी और सीखता रहा सीखता रहा, वहाँ से सीखते सीखते आज आपके सामने बैठा हुआ हूँ। बस यही है। इस इस पूरी कहानी में क्या कुछ भी ऐसा है जो आपकी कहानी में नहीं हो सकता? इस पूरी कहानी में कहीं पे कोई ईश्वरीय प्रतिभा या दैवीय वरदान है? तो जो मेरी कहानी है वो आपकी भी हो सकती है। मैं मंच पर बैठा हुआ हूँ इसलिए नहीं कि मैं विशेष हूँ, मैं मंच पर बैठा हूँ ये दिखाने के लिए कि बिल्कुल आपके ही जैसा हूँ, और आप में से हर एक का अधिकार ही नहीं, फर्ज है कि एक दिन आप भी मंच पर हो ऐसे किसी। हम सब यही जिम्मेदारी लेके पैदा होते हैं ना कि अपनी जिंदगी भी बनानी है और दूसरों को भी सहारा देना है। तो मेरी जिंदगी में कुछ भी खास नहीं रहा है, एक फ्लो रहा है, और जो बात मुझे ठीक लगती गई मैं उसके साथ इंसाफ करता गया। जो मैं कर रहा हूँ वो आप भी कर रहे हो, शायद नहीं कर रहे हो तो कर सकते हैं। अगर मेरी इस कहानी में आपको कुछ प्रेरणा दिखती है, और नहीं दिखती तो फिर तो कोई बात ही नहीं। हम्म?
ठीक है। प्रशांत जी, अब अगला सवाल जो मेरा है वो आपके फूड प्रेफरेंस को लेकर होगा, और उसके पहले मैं पब्लिक से मुखातब होऊंगा कि आप में से ऐसे कितने सारे लोग हैं, हाथ उठा लीजिएगा बस, जो सर्वाहारी हैं, मांसाहारी हैं, खाते हैं, अंडा भले ही खाते हो, चिकन खाते हो, कुछ भी खाते हो, मटन खाते हो, वो आपके प्रेफरेंस पे है, ठीक है। एक साइजेबल अमाउंट है, इनमें मैं भी हूं, मैं यहां पे बोल रहा हूं। अब इस देश में और पूरी दुनिया भर में एक बहुत बड़ी बहस है। हमारे न्यूज़ रूम में कई साथी हमारे ऐसे हैं जो सिर्फ शाकाहारी नहीं हैं, वो वीगन हैं। मतलब उनके जीवन में सारा जो कंजम्पशन है खाने का, अगर मैं आप इन लोगों को समझाने के लिए कहूं तो वो सारा शाक से बना हुआ प्रोडक्ट है, शाक है या शाक से बना हुआ कोई प्रोडक्ट है।
और आप भी वीगन हैं सर। वीगन लोग जो होते हैं या जो वीगन उस पूरी स्थापना में अपने आप उतरते हैं, उनके लिए एक तो मेरा एक सवाल वो दूसरे नंबर का हो सकता था, लेकिन अब ज़बान पे आ गया तो पहले नंबर का है। तो क्या उनके लिए ज़रूरी है कि सामने वाले को वीगन बनाया जाए? ये मैं बाद में पूछने वाला था। और क्या ये प्रैक्टिस थोड़ी रेडिकल नहीं लगती, जिसमें जो बहस होती है काफ़ी रेडिकल प्रैक्टिस है, एक सुपरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है वीगन होने में, इन सब चीज़ों पे आपका क्या सोचना है?
देखिए, इसमें दो तीन बातें हैं और तीनों सबको साथ लेके चलना पड़ेगा।
प्लीज़।
पहली बात तो ये कि मैं किसी से बात करूं शाकाहार की या veganism की, उसमें मेरा अगर ये उद्देश्य है छुपा हुआ कि मैं अपने आप को उससे श्रेष्ठ सुपीरियर बना रहा हूँ, तो पहली बात तो मैं कोई नकली किस्म का वीगन हूँ, और दूसरी बात सामने वाला मेरी बात ना सुने तो ज़्यादा अच्छा है। मैं वहाँ पे उसकी भलाई के लिए थोड़ी गया हूँ, मैं उससे जो बात कर रहा हूँ वो मैं इसलिए थोड़ी कर रहा हूँ कि पृथ्वी की या प्राणियों की कुछ भलाई हो।
हम्म।
मैं तो उससे बात ये जताने के लिए कर रहा हूँ कि तुम देखो कितने निकृष्ट अधम नारकीय राक्षस हो, तुम मांस खाते हो और मैं मांस नहीं खाता, मैं तो दूध भी नहीं पीता। तो जब ये एटीट्यूड रवैया आ जाता है तो फिर समझ लीजिए कि अमृत भी जहर हो जाता है। तो जो भी लोग एक अपने आप को एक श्रेष्ठता देने लग गए हो, ज़्यादा पाक पवित्र होलियर देन दाऊ मानने लग गए हो, सिर्फ इसलिए कि वो वीगन हो गए हैं या कुछ और तथाकथित अच्छे काम करते हैं, मैं उनको साफ-साफ ये बोलना चाहता हूँ, कोई भी अच्छा काम अगर आपके अहंकार की भेंट चढ़ गया है तो उससे बुरा काम नहीं होता कोई। अरे भैया, जानवर के लिए करुणा रखनी है और इंसान को दबाना है, धमकाना है, तो सामने वाला कहेगा नहीं धत पाखंडी, तुझमें अगर इतना ही भाव होता कि जानवर को दर्द नहीं देना तो तू मुझे दर्द क्यों दे रहा है? तुझे, तू सचमुच अगर इस भाव से मेरे पास आया होता कि प्राणी मात्र का किसी भी चेतना का दुख दर्द अच्छी बात नहीं है, तो मेरे सामने खड़ा होकर के मुझे लेक्चर दिए जा रहा है कि तू कितना घटिया है, तू ये करता है, तू वो करता है, इस तेरे लेक्चर से मुझे जो दर्द हो रहा है उसका क्या, उसका क्या? तो उसमें ये और हो जाता है, बहुत अनुभव से बता रहा हूँ क्योंकि उसमें ये और हो जाता है, सामने वाला ना कई बार उसको हम बोलते हैं वेंजियंस मील्स, वो जितना नहीं भी खाता था उससे ज्यादा खाता है और दिखा दिखा के खाता है।
हम्म। हम्म।
वो बोलता था वैसे ना खाता हूं अब तेरे मुंह पे खाऊंगा, और अगर तू देख नहीं रहा तो तुझे फोटो भेजूंगा, देख।
तो ये अच्छे से समझ लीजिए कि कोई हमें श्रेष्ठता का ठप्पा नहीं मिल गया है कि आप ये खाते हो, नहीं खाते हो, पहनते हो, नहीं पहनते हो, साधारण रहो, इंसान रहो। दूसरे के पास जा रहे हो तो उसकी भलाई के लिए जाओ। ये पहली बात हो गई। अब दूसरी बात पर आते हैं। सामने वाले को अगर आप बताना चाहते हो कुछ तो वो कम्युनिकेशन, वो संवाद सफल हो, इसकी ज़िम्मेदारी साहब आपकी है, उसकी नहीं। वो सुनने नहीं आया, आप बताने गए हो। काम आपकी ओर से शुरू हुआ है, करता आप हो। तो उसको उस तरीके से बताओ ना जिस तरीके से उसको बात समझ में आए। अगर बात में दम है समझने का तो। बात है ही नहीं ऐसी कि समझी जाए तो फिर छोड़ ही दो। आप उसको बताओ कि उसका अपना हित कहाँ पर है, और जब उसे दिखाई देगा कि उसका अपना हित है इसमें कि वो अपना जीवन, अपना आचरण, अपना भोजन, अपना मन बेहतर करे, तो फिर न सिर्फ वो स्वयं बदलेगा बल्कि दूसरों को भी बदलेगा। एक चेन रिएक्शन शुरू होता है, आगे चलता है। वो आगे इसीलिए नहीं बढ़ पा रहा क्योंकि हमारे यहाँ पर, ये अभी महत्वपूर्ण बात है, ध्यान से सुनना, हमारे यहाँ पर बहुत सारा जो एक्टिविज्म है ना वो अध्यात्म से खाली है बिल्कुल।
जैसे जैसे
सौ तरह। अब ये वीगन एक्टिविस्ट जो होता है, जैसे उदाहरण के लिए उसकी जो बात हो रही है, एकदम वीगन बने बैठे हैं और ये पता ही नहीं कि veganism का एकमात्र जस्टिफिकेशन हो सकता है करुणा, और अगर वो नहीं है तो veganism क्यों हो?
ये भी अध्यात्म से खाली है।
मैं भी बर्बाद होना चाहता हूं, मैं मुझमें अपने प्रति भी कोई कंपैशन नहीं है, मैं तुझे भी बर्बाद करना चाहता हूं, मैं सारे जानवर बर्बाद करना चाहता हूं, मैं पृथ्वी बर्बाद करना चाहता हूं। इस लॉजिक में क्या बुराई है? इस लॉजिक की एक ही काट होता है, कंपैशन। वरना कोई ये तर्क दे के बोल सकता है कि भैया मुझे तो 20 साल और जीना, उसके बाद पृथ्वी बचेगी नहीं बचेगी, मेरा क्या लेना देना। आप बोलोगे स्पीशीज खत्म हो रही हैं, वो कहेंगे साहब आज दुनिया में जितनी स्पीशीज है ना, इससे कई गुना आकर के पहले ही खत्म हो चुकी हैं, तो अगर ये भी खत्म हो जाएँगी तो कौन सा कहर आ गया। आप जो भी तर्क दोगे हर तर्क काटा जा सकता है। और आपको एक बात बता देता हूं, मांसाहार में कुछ अच्छाइयाँ भी होती हैं शरीर के लिए, उस तर्क को आप कैसे काट दोगे? एक करुणा का ही तर्क है जो हर तर्क को काट सकता है और अंत में कह सकता है मेरा व्यक्तिगत नुकसान भी होता हो तो भी दूसरे को हानि दे करके न स्वास्थ्य ठीक करना है, न पोषण चाहिए, न पेट भरना है, मेरी जान भी चली जाए, मेरी जान भी चली जाए तो भी अपने फायदे के लिए दूसरे की हत्या नहीं करूँगा। ये आखिरी तर्क है जिसको काटा नहीं जा सकता। इसके पहले के सारे तर्क काटे जा सकते हैं। उन सब तर्कों का लेखा जोखा मेरे पास है और मैंने खूब देखा है। आप किसी से बहस करिए, तर्क के तल पे बहस करोगे नहीं समझा, अरे समझा ही नहीं सकते।
कुतर्क आएगा।
एक ही चीज है जो आपको सचमुच जिंदगी में बेहतर इंसान बना सकती है, और वो है खुद को जानना, उसे आत्मज्ञान, अध्यात्म वगैरह बोलते हैं। और उसी से फिर स्पॉन्टेनियसली एक बाय प्रोडक्ट निकलता है जिसका नाम होता है शुद्ध शाकाहार। तो वो जो एक्टिविज्म है veganism का, उस एक्टिविज्म के कोर में जब तक अध्यात्म नहीं है तब तक वो एक्टिविज्म पहली बात तो सफल नहीं होगा, दूसरी बात आपके अहंकार की भेंट चढ़ जाना है। तो आप में से जो भी लोग जिंदगी में किसी प्रकार का एक्टिविज्म दिखाना चाहते हैं, एक्टिविज्म कई तरह का होता है ना, कि चाइल्ड लेबर खत्म करना है या विमेन एम्पावरमेंट का हो सकता है, नदियों की सफाई करनी है, कितने तरीके के एक्टिविस्ट्स होते हैं, लॉ एंड ऑर्डर बेहतर होना चाहिए, इसका एक्टिविज्म होता है।
ठीक। हाँ हाँ।
हर वो एक्टिविज्म जिसके केंद्र में आपकी दिली सच्चाई नहीं बैठी है वो सफल नहीं होगा। सफल हो गया तो भी कोई बहुत अच्छी बात नहीं है, उसकी सफलता में आपके अहंकार की सफलता होगी। किसी भी तरह का काम करने से पहले सक्रियता माने उसमें क्रिया आती है ना, कर्म।
जी।
कुछ भी कर्म करने से पहले भैया कर्ता को बिल्कुल धो पोंछ लेना, बिल्कुल पटक पटक के उसकी सफाई कर लेना। जब कर्ता माने जो डूअर है वो जब ठीक होता है तो उससे ही ठीक डीड यानी कर्म निकल सकता है। अच्छे कर्म करने वाले डू गुडर मत बन जाना कि मैं अच्छा कर्म करने निकला हूं और भीतर की सफाई करी नहीं, उससे कुछ नहीं होता ना। नहाए धोए क्या भया जो मन मैल न जाए। इतना तो समझाया है समझदार लोगों ने कि बाहर के अच्छे अच्छे काम करने से कुछ नहीं होगा, हाँ कुछ भी नहीं होगा जब तुम्हारे भीतर अभी वो जो मूल गंदगी वो बैठी हुई है।
प्यूरिफाई विद इन सोल,
तो veganism वगैरह भी सफल इसीलिए नहीं हो पाता क्योंकि जो वीगन बना बैठा है वो बाहर से तो वीगन हो गया पर भीतर से अभी उसने अपनी गंदगी पूरी तरह साफ करी नहीं है। आप अगर जानवरों के हितैषी हो तो सबसे पहले अपनी भीतरी सफाई करो।
करुणा लाओ।
हाँ
एक एक छोटा सा सवाल पर्सनल सा ऐसे ही आपको बोलते हुए मन में आ गया, गुस्सा आता है आपको?
हाँ बहुत ज्यादा आता है, कम होना चाहिए, <laughs> कम होना चाहिए। और ये तो पूछना भी नहीं चाहिए।
अच्छा, ज्यादा आता है।
जिन लोगों ने थोड़ा बहुत भी वीडियो भी देखे उनको भी पता है कि मुझे गुस्सा आता है।
आप अपना वीडियो देखते हैं पलट के कभी?
एकदम भी नहीं, एकदम भी नहीं।
क्यों?
एक पहली बात तो समय भी नहीं है।
अच्छा,
जितनी देर में वीडियो देखूंगा उतनी देर में एक नया वीडियो तैयार हो जाएगा।
ऐसे आपके वीडियो पे, आपके वीडियो पे ऐसे कमेंट आते हैं, आपके वीडियो पे ऐसे कमेंट आते हैं कि यूट्यूब से कितनी कमाई होती है, ऐसा वाला
वो बहुत आते हैं, बहुत आते हैं।
पैसा आता है, पता है, ऐसे बताता है?
हाँ हाँ, पैसा आता है, ये है वो है, पिच जाएगी कि भाई डोनेट करो, बहुत बड़ा मिशन है, आगे चाहिए। तो कई समझदार होते हैं, वो कहते हैं अरे डोनेशन का क्या, यूट्यूब से तो आता होगा।
हम्म।
जितना खर्चा संस्था मिशन के लिए करती है उसका पाँच प्रतिशत भी यूट्यूब से नहीं आता। पर ये पता नहीं किस दुनिया में हम रहते हैं, हमें कुछ साइज, कुछ आकार ही नहीं पता चल रहा संस्था के कामों का, गतिविधियों का। ना हम में इतनी व्यवहारिकता है कि हम समझें कि ऐसा काम करने में कितने संसाधन चाहिए। तो वो हर तरह के कमेंट वगैरह आते रहते हैं, उनकी उपेक्षा करी जाती है।
ठीक है, मेरा एक सवाल आपके कुछ वीडियोस को लेकर भी है जिसमें आप कई कई बार आ, कई चीज़ों पे बात करते हैं, जैसे युद्ध की बात। इस समय दुनिया में दो बड़े युद्ध हो रहे हैं, रूस यूक्रेन और एक इसराइल और हमास। क्या राय है आपकी इन दो युद्धों को लेकर? हम एक एक आध सवाल और करेंगे, फिर जनता से एक आध सवाल लेंगे, फिर अगली कार्रवाई।
वो एक वक्तव्य है, बहुत प्यारा है। वो ये है कि भीतर जब डर बैठा होता है तो बाहर हमें कोई दुश्मन खड़ा करना पड़ता है डराने के लिए। अंग्रेजी में उसका है कि when when a war is raging within then an enemy appears on the outside. दोनों ही बातों में एक समानता है, जो हिंदी में बोली, जो अंग्रेजी में बोली, कि लड़ाई यहां पहले से चल रही है और यहां जो चल रही है लड़ाई, उसके फलस्वरूप या उसको जायज सिद्ध करने को, जस्टिफाई करने को हम बाहर कहीं ना कहीं कोई ना कोई दुश्मन खड़ा करेंगे ही करेंगे। यह संभव नहीं है कि हम बाहर लड़ाई ना करें, क्योंकि हमारे भीतर बहुत गंदा द्वंद्व चल रहा है। वो चल रहा है पहले ही। आप जब भीतर सौ तरीके से लड़े हुए हो, उलझे हुए हो, तो ऐसा कैसे होगा कि बाहर शांति से रह लोगे? तो दुनिया में जितनी भी लड़ाइयाँ हो रही हैं, चाहे वो इंसान इंसान की लड़ाई हो, चाहे वो इंसान और प्रकृति पर्यावरण की लड़ाई हो, चाहे इंसान की अपने आप से लड़ाई हो, अमीर और गरीब की लड़ाई हो, दो तरह के राजनीतियों में लड़ाई हो, स्त्री और पुरुष का संघर्ष हो, गोरे और काले का संघर्ष हो, वो सारी की सारी लड़ाइयाँ, ये अच्छे से समझ लीजिए, इंसान के भीतरी द्वंद्व का परिणाम है, अभिव्यक्ति है। चूंकि हम यहां भीतर लड़े हुए हैं, हम जानते ही नहीं सही क्या है गलत क्या है, और भीतर एक कशमकश लगी रहती है, तो बाहर हम सौ तरह के दुश्मन तैयार कर लेते हैं ताकि हम ये कह सकें कि साहब ये जो लड़ाई है जस्टिफाइड है, कि मैं भीतर अगर डरा हुआ हूं या भीतर मुझ में द्वंद्व है या इनसिक्योरिटी है तो उसका एक वाजिब कारण है। वाजिब कारण हमने क्या खड़ा करा? नकली, वो दुश्मन है ना, वो रहा दुश्मन, मैं इसलिए भीतर से डरा हुआ हूं। नहीं साहब, वो दुश्मन है इसलिए आप नहीं डरे हुए हो, आप डरे हुए हो इसलिए वो दुश्मन है। ये बात हम समझने को तैयार नहीं होते कि शुरुआत सारी चीज की यहां से है, यहां से। और चूंकि सब लड़ाइयां शुरू यहां होती हैं, इसीलिए उन्हें खत्म भी यहीं करना पड़ेगा। नहीं तो चाहे लीग ऑफ नेशंस हो, चाहे यूनाइटेड नेशंस हो, चाहे उसके बाद के इतने प्रस्ताव और संधियां और समिट्स हो, सब हारेंगे, असफल हो जाएंगे, जैसे आज हो चुके हैं। आज इजराइल यूनाइटेड नेशन से बोल रहा है हम तुम्हें घुसने नहीं देंगे अपने यहां पर।
सेक्रेटरी जनरल को बोल दिया कि तुम भी प्रतिबंधित हो, मुंह मत दिखा देना यहां पर। ये तो हाल होता है उन संस्थाओं का जिनको हम खड़ा करते हैं युद्ध को रोकने के लिए।
आप UPSC में पढ़ाई किए थे कायदे से लग रहा है, आपकी, आपके कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है।
मैं, मैं UPSC की पढ़ाई आज भी करता रहता हूं। तो जो चीज़ें मुझे एक बार दिख जाती हैं कि कीमती हैं, ये मेरा, मेरे तरफ एक प्यार है, अनुशासन है कि उनको मैं छोड़ता नहीं। तो रिसर्च रिपोर्ट्स हो, इकोनॉमिक्स हो, जियोपॉलिटिक्स हो, हिस्ट्री हो, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट्स हो, वो जो भी हो, मैं उनसे लगातार अपने आप को कोशिश करता हूँ कि अवगत रखूँ, अप टू डेटेड रखूँ।
ठीक, एक छोटा सा सवाल और उसके बाद आखिरी ये आ, सेशन खत्म होने के पाँच मिनट से दर्शकों से लेंगे। मतलब बहुत सारे यंग लोग बैठे हुए हैं, मैं इनसे हाथ उठवाऊंगा तो बहुत सारे लोग हाथ उठाएंगे भी नहीं कि गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, फ्रेंड जोन और लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर, इन सब चीज़ों पे प्रशांत जी आपका क्या सोचना है?
ये सारी चीज़ें क्या हैं? माने देह का हिसाब किताब और क्या है?
ज़रूरी?
मुझे तो समझ में नहीं आता जो लोग एक तरह की बात को दूसरी तरह की बात से श्रेष्ठ समझते हैं। एक जानवर की तरह पत्नी पर चढ़ा हुआ है, एक जानवर की तरह प्रेमिका पर चढ़ा हुआ है, एक श्रेष्ठ कैसे हो गया दूसरे से? एक हवस के नाते एक पुरुष है, वो बिल्कुल पशु की तरह खुद भी पशु बन गया और उसकी नज़र में सामने वाला भी जानवर है। वो जानवर की तरह औरत को देख रहा है, एक आदमी है वो जानवर की तरह औरत को देख रहा है। दूसरा कहता है नहीं साहब मेरी तो सेक्सुअल प्रेफरेंसेस दूसरी हैं, वो जानवर की तरह पुरुष को देख रहा है। तो एक पुरुष एक स्त्री को देखे जानवर की तरह कि पुरुष पुरुष को देखे जानवर की तरह, इन दोनों बातों में भेद कहां से आ गया? ये फिर वही बात हो गई ना, ट्रेडिशनल सुपीरियॉरिटी। साहब मैं हेट्रो हूं तो मैं होमो से बेहतर हूं। अरे भैया ना तुम बेहतर हो और ना बदतर हो, तुम में भी देह भाव उतना ही है जितना उसमें है, दोनों बिल्कुल एक ही बराबर हो। कैसे बेहतर हो सकते हो तुम, बताइए तो सही। एक बलात्कारी भी तो हेट्रोसेक्सुअल होता है कि नहीं होता? तो ये सब बातें बहुत पीछे छोड़ो, देह के ओरिएंटेशंस ये वो, इन पचड़ों में नहीं पड़ना है। ये देखो कि कौन हो और कहां तुम्हारी बेचैनी है। तुम्हारी बेचैनी देह की नहीं है, तुम्हारी बेचैनी ये नहीं है कि मैं ये बन जाऊं। अब तो आठ दस तरीके के, हर तीसरे साल अब एक नया सेक्सुअल ओरिएंटेशन ईजाद हो जाता है। पहले सिर्फ एलजीबीटी होता था, अब वो पूरा एबीसीडी से लेके पता नहीं, अब वो A one, A two, B three, B four सब कुछ हो। मैं मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, इसको कोई ये ना कहे कि फलानी कम्युनिटी का मजाक उड़ा दिया। मैं जो हो रहा है वो बता रहा हूं। नए नए तरीके के ओरिएंटेशंस।
आप मतलब इवोल्यूशन की बात कर रहे हैं, जैसे मैं
ये इवोल्यूशन भी क्या है, ये फैशन है। इसमें मैं क्या बोलूं कि इवोल्यूशन है।
फैशन है।
इवोल्यूशन में तो श्रेष्ठता आती है, इवोल्यूशन में तो आदमी बेहतर होता चलता है। इवोल्यूशन का मतलब होता है बंदर इंसान बना। इवोल्यूशन का मतलब थोड़ी होता है कि इंसान कह रहा है कि नहीं मैं इस मार्ग से नहीं उस मार्ग से सेक्स करूंगा। ये ये इवोल्यूशन कहां से हो गया?
लेकिन लेकिन आ, क्या प्लीज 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 प्लीज
तो तुम एक एक सेकंड मिनट दे दीजिए। तो आप इसलिए नहीं पैदा हुए हो कि दूसरे की देह के साथ धमा चौकड़ी मचाओ। वो चीज जिंदगी, मैं उस चीज को जिंदगी से निकालने के लिए नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं हर चीज को उसकी वाजिब जगह देना सीखो। मैं यहां बैठा हुआ हूं, मुझे हो सकता है अभी प्यास लग रही हो, लेकिन मैं आपका साथ छोड़ करके पानी की तरफ नहीं भागूंगा। हर चीज की अपनी एक जगह होती है जिंदगी में। इसका मतलब यह भी नहीं है कि मैं पानी नहीं पीऊंगा, मैं पानी पीऊंगा, लेकिन इस चीज की वरीयता ज्यादा है, ऊपर है। तो सेक्स वगैरह कर लेना वो ठीक है, वो जो भी बोल रहे हैं friend zone, girlfriend, boyfriend, and friend, वो ठीक है। पहले ये तो देख लो कि हो कौन, जी क्यों रहे हो, परेशान क्यों हो, कैसे जियोगे तो भीतर एक भाव रहेगा फुलफिलमेंट का, आनंद का, जॉय का, वो चीज जिंदगी में जरूरी है। लेकिन जो मुद्दा कोई महत्व नहीं रखता, उस मुद्दे को लेकर सर फोड़ देते हैं एक दूसरे का। और जो मुद्दा सबसे महत्व का है उसकी बात न शिक्षा करती है, न मीडिया करता है, न घर, न परिवार, न सरकार। और यही विडंबना है हमारे जीवन की। जो बात किसी महत्व की नहीं है उसका फुग्गा फूला हुआ है, बहस चल रही है, बहस चल रही है, बहस चल रही है। किस बात पे बहस चल रही है? अब और जिस बात पर सचमुच बहस होनी चाहिए उसका नाम लेवा कोई नहीं। ये कोई बात है?
आचार्य जी बातचीत करने का बहुत बहुत शुक्रिया। हम एक या दो सवाल ले सकते हैं ऑडियंस में से, और इसके पहले आप अपनी बात रखें आचार्य जी, क्योंकि हम एक लोकतांत्रिक मंच पे हैं और इसका पूरा सम्मान करते हुए मैं यहाँ पे यह भी कहना चाहूँगा, आपकी बात से एक थोड़ा डिसएग्रीमेंट रखते हुए भी, कि बतौर एक पत्रकार, बतौर एक इंसान और बतौर Lallantop का एक एम्प्लॉई और Lallantop का एक यहाँ पर एक रिप्रेजेंटेटिव होने के नाते हम सभी लोगों को एक जैव विकास से गुजरा हुआ और एक वैज्ञानिक चेतना के तहत देखेंगे और अब इसरार भी यही करते हैं कि ये समाज में बना रहे, उसकी उसकी अखंडता और उसकी एकता भी बनी रहे।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी।
जी, सवाल, क्या नाम है आपका?
आचार्य जी नमस्कार, मैं चुनचुन चंडीगढ़ से हूँ। यहाँ आने के क्रम में मुझे एक परिवार मिले, उनके साथ दो बच्चे थे क्लास सिक्स।
सर सवाल सवाल पे आइए सर प्लीज।
जी जी, सवाल इसी में सवाल है।
सवाल हाँ।
तो सवाल ये है कि वो आ, अपने पूरे परिवार से आपके लेखों, वीडियोज और किताबों से दूर रखना चाह रहे थे और वो नहीं चाह रहे थे कि उनकी परिवार ये आपके पुस्तकें और वीडियोज देखें और सुनें। तो इस तरह की बेहोशी में रहने वाले लोगों को बाहर कैसे निकाला जा सकता है?
वो बहुत पास आ गए हैं, बहुत पास आ, समझ गया, समझ गया, वो बहुत पास आ गए हैं।
जी।
जो मुझसे सक्रिय रूप से दूरी बनाने की कोशिश करे, समझ लो वो बिल्कुल कगार पर खड़ा है, वो बिल्कुल पास आ ही गया।
तो परेशान मत होइएगा अगर आप किसी को पाएं कि वो मुझसे नफरत कर रहा है या दूर भागना चाह रहा है। ये व्यक्ति अच्छे से समझ चुका है कि बात क्या है, ये बहुत जल्दी आ जाएगा, परेशान मत होइए।
सर मेरा सवाल, मेरी समस्या है एक्चुअली, और मुझे भरोसा है कि आप ही उसे दूर कर सकते हैं सर। सर कोरोना के बाद इतनी नेगेटिविटी आई, लाइफ चल निकली सबकी, लेकिन मैं अभी वहीं ठहरी हुई हूँ सर।
अभी ऑन है?
तो वो जो खौफ था सर वो अभी तक मेरे अंदर बना हुआ है और मुझे लगता है बहुत लोगों के साथ ऐसा हो रहा होगा अभी भी। तो सर वो कैसे दूर किया जाए, वो मरने का और ये समस्याओं का मेरे अंदर चलती रहती हैं सर वो।
देखिए दो बातें हैं, अगर वो खौफ सचमुच बहुत बड़ा होता तो आप यहाँ इस सैकड़ों की भीड़ में मौजूद नहीं होती ना। कोविड में तो पहली चीज़ ये होती थी कि भीड़ में मत जाओ, आप भीड़ में आ गई हैं, इसका मतलब आप उस खौफ को पीछे छोड़ चुकी हैं और जो चीज़ छोड़ दी पीछे वो छोड़ दी, अब उसको शाब्दिक तौर पर लेकर चलिए मत।
अभी उन्होंने किसी और को हाँ हाँ ठीक है, किसी और को उन्होंने दिया डायरेक्शन, उन्होंने किसी और को भी डायरेक्शन।
दूसरी बात, मर जाओ तो मर तो जाना ही है, उस बात को स्वीकार ही कर लीजिए कि हाँ मर तो जाना ही है। जिस चीज, जिस चीज से बच नहीं सकते ना, उस चीज से बार-बार लड़ने से फायदा नहीं। मान लीजिए कि मर गए हैं, फिर कहिए कि अब जो करना है वो कर रहे हैं, मौत का खौफ कुछ नहीं रहा, क्योंकि अमर तो हो नहीं सकते।
Last, last question, last question. Ma'am अपना नाम बता दीजिए, प्लीज सवाल पे आइएगा।
यस, मेरा नाम रेशमा है और अभी आपने कपड़े की बात कहा तो इसी तरीके से आपने जैसे LGBTQ के बारे में जिस तरीके का आ, ये दिया, क्या ये उचित है? क्योंकि इस एस बी आप, आप सेक्सुअल माइनॉरिटीज, जेंडर माइनॉरिटीज को किस तरीके से आप देख रहे हैं? जबकि मैंने इसके पहले ट्रांसजेंडर के लिए आपने जो व्यूज दिए थे, it was appreciated, um, I was shared, but today I'm just feeling that's a, a same that
आप, आप फिर समझ,
बहुत
I, yeah,
ठीक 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 समझ आ गई बात।
ठीक
yeah, it's not good.
आप
I am a gay, I'm a lesbian, bisexual, transgender. It's my sexuality and gender identity.
Sir, इसको आपको काउंटर देना पड़ेगा, इस पे अपनी सफाई या काउंटर जो भी है।
हाँ, जो बात बोली गई है उसको पहले समझा जाता है और फिर अपने आप को अनुमति दी जाती है उसे प्रतिक्रिया करने की। जो मैं बात बोल रहा हूं वो बॉडी सेंट्रिसिटी के खिलाफ है, किसी पर्टिकुलर सेक्सुअल ओरिएंटेशन के खिलाफ नहीं है। बॉडी सेंट्रिसिटी, जब आप एक व्यक्ति को उसके सेक्सुअल ओरिएंटेशन की आइडेंटिटी में देखते हो, मैं उस चीज के खिलाफ बात कर रहा हूं। आप कह रहे हो किसी भी इंसान के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो हेट्रो है कि होमो है कि गे है कि लेस्बियन है। ये बात है जो इंसान को उसकी गरिमा से गिरा देती है। तो मैं कह रहा हूं इंसान को दूसरे तल पर देखो, किसी का मूल्यांकन इवैल्यूएशन करना हो तो ये देखो कि उसका मन कैसा है, उसका ज्ञान कैसा, उसकी चेतना कैसी है। आपकी हस्ती आपके व्यक्तित्व के बारे में ये चीज सबसे सेंट्रल या क्रिटिकल नहीं है कि आप ये हो कि वो हो, या कि आप ये भी हो सकता है कि आपका साहब आई टोटली एब्सटेन फ्रॉम सेक्स।
आप व्यक्ति क्या हैं इस पर निर्भर करता है, आप ये कह रहे हैं।
है ना? हाँ, आप इंसान क्या हो, आपकी कॉन्शियसनेस कैसी है, उस पर हमें महत्व देना है, उसकी वरीयता ऊपर है, और उसके नीचे ये सब जो ओरिएंटेशंस है वो जिसकी जैसी है उसको मुबारक हो, हमें क्या लेना देना, व्यक्तिगत मामला है भाई। देखो
आचार्य जी,
तो इसमें इतनी उत्तेजना की और भाषणबाजी की कोई जरूरत नहीं है। पहले समझना चाहिए कि कहा क्या गया है, पहले जब समझ लें फिर उस पर हम प्रतिक्रिया करें।
प्रशांत जी, आप Lallantop के मंच पे आए, हमसे बात की, दर्शकों से बात की, समय निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।